नमस्कार साथी, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर वन रिजल्ट की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर आज जी एस एफ सी का क्वार्टर वन का रिजल्ट आज ही आया। रिजल्ट कैसा आया और आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो हम बात कर रहे हैं Gujarat state fertiliser and chemical limited की। Gujarat state fertiliser and chemical limited की। तो देखिए कंपनी के नाम से समझ आया कंपनी किस सेगमेंट के। पहले आपको बता दूं PSU company Gujarat state government की कंपनी है। Gujarat state government fertiliser and chemicals के अंदर भी काम कर रही है, तो उनकी सब उनकी ही कंपनी है, पीएसयू कंपनी है। तो देखिए इस कंपनी का नाम ही सब चीज़ है, कंपनी किस में काम करती है, केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर, यानी कि एग्रीकल्चर के अंदर जो फर्टिलाइजर केमिकल यूज़ होते हैं उनके अंदर काम करती है और खाद रोपण के अंदर भी काम करती है, खाद प्रोवाइड भी करती है और बीज सीड इन चीज़ों का काम करती है। मेनली एग्रीकल्चर के अंदर जो प्रोडक्ट यूज़ होते हैं, केमिकल्स होते हैं, उन सब का काम करती है। तो हम बात करें क्वार्टर वन रिजल्ट की। तो देखिए रिजल्ट आने के बाद कैसा रहा आगे trading सेशन, क्योंकि रिजल्ट इसका आज ही आया है। आज है इक्कीस जुलाई और शाम के सात बज के पचास मिनट और मार्केट बंद हो चुका है। कल मार्केट ओपन होगा, इसमें तेजी होगी या गिरावट होगी वो आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन करूंगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट आज ही आया है इक्कीस जुलाई दो हज़ार बाईस। तो रिजल्ट के अंदर कोई खास ज़्यादा अनाउंसमेंट देखने को तो नहीं मिल रही है और इसके अपडेशन अभी देखने को मिली हमें पाँच बजे के आसपास। तो इनकी अर्निंग लैक्स के अंदर है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं तो क्वार्टर वन का रिजल्ट कैसा रहा। देखिए Gujarat state fertiliser and chemicals limited NSE BSE दोनों पर रजिस्टर्ड है। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है पाँच हज़ार छः सौ बयासी करोड़ रुपये का। stock पे चला इसका फाइव पॉइंट टू ट्वेल्व का। Stock आर ओ सी चला ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट का। बुक वैल्यू इसकी दो सौ तिरानवे रुपये की है। रिटर्न ऑफ इक्विटी 8.56% का। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया 1.54% के हिसाब से। फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है। अब देखिए कंपनी के अंदर कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा खत्म कर चुकी है, ऑलमोस्ट कर्ज कंपनी का कर्जा फ्री हो चुकी है और कंपनी जो stock ट्रेड कर रहा है zero point forty nine percent के टाइम्स ऑफ बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग ट्रेड कर रहा है। और जो कंपनी एक्सपेक्टेड कर रही है क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे देने की, और कंपनी ने अपना healthy dividend pay out maintain रखा है 26.87% के हिसाब से। तो हम बात करें सर क्वार्टर वन रिजल्ट की, देखेंगे जून क्वार्टर जो आज, आज इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट है जून 2022। तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है तीन हज़ार इकसठ करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट निकल आया है पाँच सौ छत्तीस करोड़ रुपए का। नेट प्रॉफिट निकल आया तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए का। अर्निंग पर शेयर भी eight point ninety three percent, eight point ninety three आया है। अब लास्ट ईयर लास्ट क्वार्टर से कंपेरिजन करते हैं मार्च 2022, तो लास्ट क्वार्टर सेल थी 2045 करोड़, वो बढ़ के हुई है तीन हज़ार इकसठ करोड़। साथ ही साथ ऑपरेशन प्रॉफिट 422 से बढ़ के सीधा 536 करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट दो सौ बानवे से बढ़ के तीन सौ छप्पन करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर 7.33 से बढ़ के 8.93 हुआ है। तो आप देख सकते हैं सेल्स में जो इजाफा देखने को मिला मोटा मोटा एक हज़ार करोड़ का, एक हज़ार करोड़ का बेनिफिट देखने को मिल रहा है आपको सेल के अंदर मोटा मोटा, क्योंकि 2045 करोड़ से बढ़ के तीन हज़ार इकसठ करोड़ का हुआ है। ऑपरेशन प्रॉफिट भी देखिए चार सौ बयालीस बाईस से बढ़ के सीधा पाँच सौ छत्तीस हुआ है और अर्निंग पर शेयर भी सेवन पॉइंट थर्टी थ्री से बढ़ के एट पॉइंट नाइन्टी थ्री हुआ है। इसमें बड़ा अच्छी खासी देखने को मिली है। देखिए quarter quarter wise comparison, quarter quarter wise sale में operation profit, net profit, earning per share सब में ग्रोथ दिखाई है। अब लास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं जून 2021, तो लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार आठ सौ तिहत्तर करोड़, वो बढ़ के हुई है तीन हज़ार इकसठ करोड़ रुपए की। और साथ ही साथ ऑपरेशन प्रॉफिट 204 करोड़ था, बढ़ के 536 करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी 138 से बढ़ के सीधा 356 करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट भी तीन सौ छियालीस थ्री पॉइंट फोर्टी सिक्स से बढ़ के एट पॉइंट नाइन्टी थ्री हुआ। तो आप देख सकते हैं फाइव टाइम्स की ग्रोथ देखने को मिली है ईयर वाइज अर्निंग पर शेयर में। वही ऑपरेशन पर नेट प्रॉफिट में अच्छे खासा जंप देखने को मिला, ऑपरेशन प्रॉफिट में अच्छा खासा जंप, साथ ही साथ सेल में जो जंप देखने को मिला वो काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। देखिए रिजल्ट तो काफ़ी अच्छा देखने को मिला है हमें ईयर ईयर वाई और क्वार्टर क्वार्टर वाई, और कंपनी ने जिस तरह से ग्रोथ दिखाई है और देखिए कंपनी जिस तरह से कर्जा मुफ्त है वो भी एक अच्छे खासा है और कंपनी पीएसयू कंपनी है। तो देखिए इसके अंदर आपको अच्छा खासा, और इन्होंने अपने शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अपलोड करी है, देख सकते हैं जून 2022, तो इस क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग है सैंतीस पॉइंट चौरासी और लास्ट क्वार्टर में भी सेम थी। और देख सकते हैं एफ I S की होल्डिंग तेईस पॉइंट सेवेंटी नाइन से बढ़ के छब्बीस पॉइंट अड़तीस हो चुकी है। तो एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है इस क्वार्टर में। और डी I S की होल्डिंग देखें सिक्स पॉइंट अस्सी से घट के सिक्स पॉइंट सत्रह हुई है। पब्लिक की होल्डिंग 29.61% है, यानी कि इस क्वार्टर में एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, अच्छा खासा इंप्रूवमेंट दिखाई है, यानी थ्री थ्री परसेंट की होल्डिंग इंक्रीज करी है एफ I S ने। ये काफ़ी अच्छा सेगमेंट है। और साथ ही साथ जिस तरह से सेल में इजाफा देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर वाई और ईयर वाई, देखिए रिजल्ट तो काफ़ी अच्छा है। अब रिजल्ट आने के पहले बाजार के अंदर कैसा था इसका मूवमेंट आज का वो देखते हैं, फिर आगे चार्ट पे क्या समझ आ रहा है उसके अकॉर्डिंग हम लोग आगे trading सेशन देखेंगे। देखिए आज के दिन ये, ये मैंने गूगल पर ओपन कर लिया, तो आज के दिन ये जीरो पॉइंट चौहत्तर लगा के तेजी लगा के बंद हुआ। ओपन होता है एक सौ बयालीस रुपये सत्तर पैसे का, हाई मारा इसने एक सौ चौवालीस रुपये दस पैसे का, लो मारा इसने एक सौ इकतालीस रुपये पैंतालीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई का एक सौ अट्ठानवे रुपये अस्सी पैसे का, फिफ्टी टू लो हाई का अट्ठानवे रुपये दस पैसे का। पाँच दिन के अंदर साढ़े तीन परसेंट की तेजी दिखा चुका है, वन मंथ के अंदर साढ़े बयालीस साढ़े चार परसेंट की तेजी दिखा चुका है, सिक्स मंथ के अंदर साढ़े सत्रह परसेंट की तेजी दिखा चुका है, ईयर टू डेट के अंदर भी सत्रह परसेंट की तेजी दिखा चुका है। यानी कि आपने अगर एक साल पहले या छः महीने पहले भी शेयर में इन्वेस्ट किया होगा तो आज की डेट में भी आपको पॉजिटिव रिटर्न दे रहा है शेयर। तो देखिए रिजल्ट कंपनी अच्छी है, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा है, कंपनी का रिजल्ट भी अच्छा आ रहा है। क्वार्टर क्वार्टर में जिस तरह से इंप्रूवमेंट दिखाई कंपनी ने और ईयर वाइज वो काफ़ी अल्टीमेट दिखाई है। अब देखिए शेयर में कल के दिन तो होने वाली है तेजी, तेजी की वजह से इसका जो रिजल्ट आया, अब रिजल्ट के बाद इसमें शेयर के अंदर चार्ट के अंदर क्या समझ आ रहा है, देखिए आपको करना क्या है, अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, बिकवाली की बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करेंगे। अगर आपके पास है ऐसा होल्ड रखिए, नहीं तो इसमें एक सौ उनतालीस रुपये का स्टॉप लॉस से बाय करिए, क्योंकि अब जिसमें ब्रेकआउट आएगा वो अल्टीमेट आएगा, ये 160 से पहले रुकने वाला नहीं है। यहाँ से एक मेरा सिंगल टारगेट रहने वाला है एक सौ साठ रुपये का, क्योंकि चार्ट पे देखिए जो गिरावट हुई थी ये गिरावट कंसिडरेंसी और फिर यहाँ से रिबाउंड हुआ शेयर के अंदर। अब यहाँ से पूरा राउंडिंग पैटर्न बनाने को तैयार है और शेयर ने आज ही के दिन अपना आप देख सकते हैं इसने 200 डेज के एमए क्रॉस करा है, अब ये 150 एमए के क्रॉस करने को तैयार हो रहा है, फिर 200 एमए के ऊपर जाएगा तो शेयर के अंदर और तेजी देखने को मिलेगी। अगर आपको अभी भी इसमें इन्वेस्ट करना है एक सौ उनतालीस रुपये के स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला एक ही टारगेट है अभी शॉर्ट टर्म के अंदर एक सौ साठ रुपये के लेवल इसमें जल्दी देखने को मिलेंगे आपको। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.